पुत्रदा एकादशी वर्ष में दो बार आती है। पौष शुक्ल पक्ष और श्रवण शुक्ल पक्ष के दौरान आने वाली एकादशी को पुत्रदा एकादशी कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जिन्हें संतान के रूप में जुड़वा लड़के चाहिए हों, उन्हें पुत्रदा एकादशी का व्रत करना चाहिए। एक बार पांडव पुत्र युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि हे भगवान, पौष शुक्ल पक्ष एकादशी का महत्व बताएँ, आपकी बड़ी कृपा होगी और इस व्रत को करने की क्या विधि है, इस दिन किस देवता की पूजा की जाती है। भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा, हे राजन, इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है। जो पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें इस लोक में योग्य पुत्र और मृत्यु के पश्चात स्वर्ग प्राप्त होता है। इसकी कथा को ध्यानपूर्वक सुने। इसके सुनने मात्र से ही वाजपेय यज्ञ की फल की प्राप्ति होती है। भद्रावती नगरी में राजा सुकेतुमान नाम का एक राजा राज्य करता था। उसकी पत्नी का नाम शैव्या था। राजा के कोई भी संतान ना थी, जिस कारण राजा सुकेतुमान बेहद चिंता में रहता था कि उसकी मृत्यु के पश्चात उसके पूर्वजों को पिंडदान कौन देगा और इसकी मृत्यु के पश्चात उसके इतने बड़े राज्य को कौन संभालेगा। राजा के पितर भी अत्यंत दुखी होकर पिंडदान लिया करते थे और सोचा करते थे कि इसके बाद हमें कौन पिंडदान करेगा। राजा को भाई, बांधव, धन, हाथी, घोड़े, राज्य और मंत्री, इन सब में किसी भी प्रकार का संतोष नहीं मिलता था। वह इसी चिंता में चिंतित रहता था कि किस प्रकार उसके पितर और देवताओं से उऋण होगा। इन दुखों का कारण केवल एक ही था, उसके कोई पुत्र नहीं था। इस बात से दुखी होकर एक दिन राजा के अंदर अपने शरीर को त्याग देने की इच्छा उत्पन्न हुई, परंतु उसने आत्महत्या को महान पाप समझकर ऐसा नहीं किया और आत्महत्या का विचार मन से निकालते हुए अपने घोड़े पर सवार हो वन की ओर चल दिया और वन में जाकर राजा पक्षियों और वृक्षों को देखने लगा, जहां पर मृग, बांग, सिंह, बंदर आदि विचरण कर रहे थे। मोर सुंदर नृत्य कर रहे थे। हथनी अपने बच्चों के साथ दुलार कर रही थी।
वन के इस प्रकार के दृश्य को देखकर राजा और भी दुखी हो गया कि उसके कोई पुत्र नहीं है और सोचने लगा, मैंने अनेक यज्ञ किए हैं, ब्राह्मणों को दान पुण्य किया, भोजन कराया, किंतु इतना सब करने के पश्चात भी उसे यह दुख क्यों प्राप्त हो रहा है? आखिर इसका क्या कारण है? मैं इस समस्या का समाधान कैसे करूँ? अपनी व्यथा किससे कहूँ? इन विचारों में खोया हुआ राजा था कि उसे प्यास लगी। वह पानी की तलाश में आगे बढ़ा और कुछ दूर जाने पर उसे एक सरोवर दिखाई पड़ा। उस सरोवर में सुंदर कमल के फूल खिले हुए थे तथा सारस, हंस, घड़ियाल आदि जल विहार कर रहे थे। सरोवर के चारों तरफ़ मुनियों के आश्रम बने हुए थे। तभी अचानक राजा का दाहिना अंग फड़कने लगा। राजा ने इसको शुभ संकेत माना और घोड़े से नीचे उतरकर ऋषियों को, जो सरोवर के पास बैठे हुए थे, प्रणाम करा। ऋषि मुस्कुराए और राजा को बैठने के लिए कहा। राजा ऋषि के पास बैठ गए। ऋषिवर बोले, हे राजन, हम तुमसे अति प्रसन्न हैं। तुम्हारे मन में जो इच्छा है हमसे कहो। राजा ने कहा, हे ऋषिवर, आप लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं? ऋषि बोले, राजन, आज से पाँच दिन बाद माघ स्नान है। हम इस सरोवर में स्नान करने के लिए आए हैं। आज के दिन पुत्र की इच्छा करने वाले को योग्य पुत्र की प्राप्ति होती है। ऋषि की बात सुनकर राजा ने कहा, हे ऋषिवर, मेरे कोई संतान नहीं। अगर आप मुझसे प्रसन्न हैं तो कृपया करके मुझे पुत्र रत्न का वरदान दीजिए। ऋषि बोले, हे राजा, आज पुत्रदा एकादशी है, इसीलिए आज के दिन आप उपवास करें। भगवान श्री हरि की कृपा से आपके घर योग्य पुत्र अवश्य होगा। राजा ने ऋषि के द्वारा बताई गई पुत्रदा एकादशी का व्रत किया और द्वादशी को व्रत का पारण किया और ऋषिवर को प्रणाम करते हुए अपने राज्य वापस आ गया। भगवान की कृपा से कुछ दिन बाद रानी ने गर्भ धारण किया और नौ माह पश्चात उनके एक तेजस्वी सुंदर पुत्र प्राप्त हुआ और वह पुत्र बड़ा होकर अत्यंत वीर, धनवान, यशस्वी और प्रजापालक राजा बना। श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा, पुत्रदा एकादशी का व्रत पुत्र प्राप्ति के लिए करना चाहिए। योग्य पुत्र प्राप्ति के लिए इससे बढ़कर कोई दूसरा व्रत नहीं है। जो व्यक्ति पुत्रदा एकादशी का व्रत पूर्ण विधि विधान से करता है, उसे सर्वगुण संपन्न पुत्र की प्राप्ति होती है और वह मनुष्य मोक्ष को प्राप्त होता है।
पुत्रदा एकादशी की व्रत विधि। पुत्रदा एकादशी का व्रत करने के लिए दशमी तिथि को सात्विक भोजन करना चाहिए। एकादशी के दिन प्रातः काल उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर स्नान करें, स्वच्छ वस्त्र धारण करें, अपने घर के पूजा गृह को साफ करें, आसन पर बैठकर भगवान विष्णु का ध्यान करें, उन्हें भोग लगाएं और उसके बाद आरती सुनें। द्वादशी के दिन प्रातः काल उठकर स्नान करें, भगवान विष्णु की पूजा करें, उन्हें अर्घ्य दें, ब्राह्मणों को दान और भोजन करवाएं, उसके बाद स्वयं भोजन ग्रहण करें। इस प्रकार की अन्य बातें, व्रत कथाएं, उपाय जानने के लिए हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।